हेलो एंड वेलकम दोस्तों, The Mission Development Academy में आप सभी का वेलकम है। और आज हम पढ़ेंगे अध्याय नंबर पाँच GEOGRAPHY का, ठीक, जिसका नाम है पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। देखिए, हमने पिछले चैप्टर में पृथ्वी के बारे में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी ऐसा एक ग्रह है जहाँ पे पानी है, वायु है, मतलब जहाँ पे ह्यूमन रह सकता है, आदमी इंसान रह सकता है। बाकी हमारे जितने भी आठ बचे हुए ग्रह हैं, सॉरी सात, वहाँ पे जीवन संभव बिल्कुल नहीं है। खाली पृथ्वी ऐसा एक ग्रह है जहाँ पे पानी है और वायु है, उसके अंदर वे सभी चीज़ें हैं जो किसी ह्यूमन को जीने के लिए आवश्यक हैं, ठीक। और आज हम अध्याय पाँच में पढ़ेंगे पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल। देखिए, परिमंडल से पर्यावरण, परिमंडल का मतलब होता है पर्यावरण। तो पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल के बारे में जान, परिमंडल के बारे में जानेंगे। परिमंडल से आप समझ सकते हैं पर्यावरण, ठीक। पर्यावरण का नाम आपने सुना होगा, या आप टीवी न्यूज़ चैनलों में या तो न्यूज़ में पेपर में सुना होगा आपने। देखिए, बहुत से आंदोलन चलते रहते हैं, पर्यावरण सर्वेक्षण, वृक्षारोपण, इस टाइप के, तो उससे उसमें आपने पर्यावरण का नाम सुना होगा। आज हम इसके भाग पढ़ेंगे कि परिमंडल कितने भाग होते हैं, ठीक। तो जैसा कि आप अध्याय में पढ़ ही चुके हैं कि पृथ्वी ऐसा एक ग्रह है जहाँ पे जीवन संभव है, ठीक। हमें जीवित रहने के लिए क्या क्या आवश्यक है? ठीक है, प्रमुख आवश्यक तत्व जीने के लिए एक भूमि, भूमि, जल, हवा, ये सभी कहाँ पे हमारे पृथ्वी ग्रह पे मौजूद हैं, ठीक। पृथ्वी की सतह ऐसी है जिसमें पर्यावरण के तीन प्रमुख घटक होते हैं, ठीक। पृथ्वी के कितने तीन प्रमुख घटक हैं, ठीक। पृथ्वी का ठोस, ठोस भाग जिस पर हम रहते हैं उसे भूमंडल कहते हैं। जो हम अभी रहते हैं ना, इस पे जमीन बोलते हैं इसको, तो जमीन से आप समझ सकते हो, उसे क्या बोला जाता है, भूमंडल। और जो आकाश और पृथ्वी के जो, जो हमारा एरिया रहता है ना पूरा, उसे बोलते हैं वायुमंडल, जहाँ पे वायु बहती है, ठीक। जो हवा चलती है ना, उस, उस भाग को क्या बोलते हैं, वायुमंडल। इसे समझ सकते हैं आप, पृथ्वी और आकाश के बीच का जो भी क्षेत्र रहता है एरिया, उसको बोला जाता है वायुमंडल, जहाँ पे हमारे ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और बहुत सी अन्य गैसें रहते हैं, ठीक। देखिए, पृथ्वी के बहुत बड़े भाग पर जल पाया जाता है। आप सभी ने सुना होगा कि जो हमारी पृथ्वी है इसके बहुत बड़े भाग पर क्या जल पाया जाता है। बहुत सारे महासागर हैं, सागर हैं, तो अधिकतर भाग पर क्या जल पाया जाता है। तो जहाँ जल पाया जाता है उसे बोलते हैं जलमंडल। तो ये तीन हो चुके हैं। भूमंडल कैसे कहते हैं, <clears throat> जो हमारा ठोस भाग रहता है जमीन, <clears throat> उसको भूमंडल कहते हैं। और वायुमंडल जहाँ पे गैसें पाई जाती है, ठीक, पृथ्वी और आकाश के बीच का जो भी क्षेत्र रहता है उसे बोलते हैं वायुमंडल। और जलमंडल बोलते हैं जहाँ बहुत, उस ज़मीन पे जहाँ बहुत सारा जल हो, जैसे महासागर, वो भी एक जलमंडल हो गया, ठीक।
और जलमंडल में में तीन अवस्थाएँ हो सकती है जल की, या तो बर्फ़ के रूप में होगी वो, ठीक, या तो बर्फ़ के रूप में पाई जाएगी, या तो वो जल पाई जाएगी बिल्कुल, या वो जलवाष्प के रूप में रहेगी, ठीक। अब पढ़ लेते हैं भूमंडल के बारे में। अब भूमंडल को हम डिटेल से पढ़ लेते हैं। देखिए, पृथ्वी के ठोस भाग को भूमंडल कहते हैं। ये आपको पता है कि यहाँ ज़मीन पे हम रह रहे हैं, जो हमारा घर बना है या हम चलते हैं जिस पे, उसे क्या बोलते हैं? भूमंडल, ठीक। यह भूपर्पटी की चट्टानों तथा मिट्टी की पतली परतों पर बना है। किसके से बना है? भूपर्पटी की चट्टानों से और मिट्टी की परतों से। तो तभी ज़मीन पे क्या बहुत सारी मिट्टी पाई जाती है, और मिट्टी बहुत तरह की प्रकार की पाई जाती है, अलग अलग क्षेत्र में अलग अलग प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, ठीक। जिसमें जीवन, जिसमें जीवों के लिए पोषक तत्व पाए जाते हैं। तो ये पोषक तत्व क्या होते हैं? जैसे आपने देखा होगा कहीं कहीं जो खेती होती है वो मिट्टी मिट्टी में होती है, और जैसे गेहूँ है वो खेती में लगाया और वहाँ पे क्या एक बहुत बड़ा पेड़ हो गया, उससे अनाज मिल जाता है हमें। तो जहाँ क्या पोषक तत्व है वहाँ पे आसानी से खेती की जा सकती है। तो ऐसे ही ज़मीन में बहुत से पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसके बाद पढ़ लेते हैं, पृथ्वी की सतह को दो मुख्य भागों में बांटा गया है। अब जो पृथ्वी की सतह है उसे भी दो मुख्य भागों में बांटा गया है, ठीक। देखिए, बड़े स्थलीय भूभागों को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। बड़े स्थलीय भूभागों को मतलब जो बहुत बड़ा क्षेत्र होता है पृथ्वी का, भूभाग का, जमीन के बहुत बड़े क्षेत्र को महाद्वीप के नाम से जाना जाता है। और पानी के जलाशयों के बहुत बड़े क्षेत्र को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, पृथ्वी को भी उन्होंने दो भागों में बांट दिया। एक पहला भाग क्या हो गया हमारा? महाद्वीप। महाद्वीप का मतलब पृथ्वी का बहुत जो भूभाग है, जमीन के बहुत बड़े क्षेत्र को, बहुत बड़े भाग को महाद्वीप कहते हैं। और पानी के बहुत बड़े जलाशय क्षेत्र को महासागरीय बेसिन के नाम से जाना जाता है। तो पृथ्वी को भी दो भागों में उन्होंने बांट दिया। अब देखिए विश्व के महासागर, विश्व के सभी महासागर आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। देखिए हम मानचित्र में इसको देख लेते हैं। देखिए मानचित्र में आप अच्छे से देखिए इस महासागर, ये प्रशांत महासागर है, ये भी देखिए यहाँ घूमते हुए आया, ये हिंद महासागर से मिल गया, ठीक, इतना समझ में आया आपको। अब देखिए आगे, ये हिंद महासागर कहाँ आ गया? दक्षिण महा, दक्षिणी महासागर में, ये इस महासागर से जुड़ गया। इधर ये अंटार्कटिक महासागर पहुँच जाएगा और यहाँ से घूमते हुए फिर प्रशांत महासागर पहुँच जाएगा। मतलब भाई इसको अच्छे समझिए, ये प्रशांत महासागर है, यहाँ प्रशांत महासागर के बाद ये दक्षिणी महासागर आ गया, ये किससे जुड़ जाएगा? हिंद महासागर से, ठीक। इस प्रकार जितने भी देखिए पूरा ये आपस में सभी महासागर क्या जुड़े हुए हैं। तो आप मानचित्र को अच्छे से समझिए और देखिए, ठीक। देखिए विश्व का सबसे ऊंचा शिखर माउंट एवरेस्ट है। जो विश्व का सबसे बड़ा ऊंचा पर्वत है वो क्या है? Mount Everest. वो माउंट एवरेस्ट नेपाल में है, सॉरी सर कहाँ माउंट माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। ये विश्व का सबसे ऊँचा शिखर है, मतलब सबसे ऊँची पर्वत की चोटी है, ठीक, माउंट एवरेस्ट। और इसकी समुद्र तल से कितनी ऊंचाई है? आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। इसको आप अच्छे से नोट डाउन कर लीजिए, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस। विश्व का सबसे गहरा भाग, विश्व का सबसे गहरा भाग कौन सा है? प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त, ठीक, प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त, जिसकी गहराई है ग्यारह हज़ार बाईस मीटर। तो सबसे बड़ा, सबसे सबसे ऊँचा पर्वत शिखर क्या है? माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई है तो आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस मीटर। और विश्व का सबसे गहरा भाग कौन सा है? प्रशांत महासागर का मेरियाना गर्त, जिसकी गहराई है ग्यारह हज़ार बाईस, ठीक, जिसकी ऊंचाई है ग्यारह हज़ार बाईस। अब पढ़ लेते हैं महाद्वीप के बारे में। जैसे पता है पृथ्वी को दो भागों में विभाजित किया गया है, एक तो पहला महाद्वीप, दूसरा महासागरीय कैरिबियन। सबसे पहले पढ़ लेते हैं महाद्वीप के बारे में, ठीक। अब महाद्वीप, पृथ्वी पर सात महाद्वीप हैं। कितने महाद्वीप हैं? सात महाद्वीप। ये विस्तृत जल राशि के द्वारा एक दूसरे से अलग ये महाद्वीप है, ठीक। पृथ्वी पर सात महाद्वीप पाए जाते हैं। तो पहला महाद्वीप एशिया है, दूसरा यूरोप, तीसरा अफ्रीका, चौथा उत्तरी अमेरिका, पांचवा दक्षिणी अमेरिका, छठवां ऑस्ट्रेलिया, सातवां अंटार्कटिका। तो इस तरह हमारे कितने सात महाद्वीप हैं। पहला एशिया हो गया, दूसरा यूरोप, तीसरा अफ्रीका, चौथा उत्तरी अमेरिका, पांचवा दक्षिणी अमेरिका और छठवां ऑस्ट्रेलिया, सातवां अंटार्कटिका, ठीक। और देखिए हम इसे चित्र में भी समझ लेते हैं, ये हमारे महाद्वीप। ये देखिए आपने महासागर को देख लिया, हिंद महासागर है, उसके बाद ये अटलांटिक महासागर आ गया, उसके बाद प्रशांत महासागर। इसी प्रकार हम समझ लेते हैं। ये देखिए एशिया, ये एक एशिया महाद्वीप, ये यूरोपीय महाद्वीप, ये अफ्रीका महाद्वीप, एक ये ऑस्ट्रेलिया, चार हो गए। उसके उत्तरी अमेरिका पाँच, दक्षिणी अमेरिका छः, ठीक, और ये अटलांटिक सात। अब सबसे पहले पढ़ लेते हैं हम एशिया महाद्वीप के बारे में। देखिए एशिया विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है। जो हमारे सात महाद्वीप है इनमें सबसे बड़ा महाद्वीप हमारा एशिया है। यह पृथ्वी के कुल क्षेत्रफल के एक तिहाई भाग में फैला है। मतलब एक तिहाई का मतलब होता है कि जैसे कोई भी चीज़ सौ है, सौ में से पैंतीस परसेंट में ये फैला हुआ है एशिया, तो सौ प्रतिशत में पैंतीस परसेंट में ये फैला हुआ है, तैंतीस परसेंट में, ठीक। एक तिहाई का मतलब ये हो गया कि एक का तीसरा भाग, तो सौ का तीसरा भाग क्या हो जाएगा? तैंतीस परसेंट। तो ठीक है, पृथ्वी के तैंतीस परसेंट में एशिया भाग फैला हुआ है।
इससे कर्क, इस, इस महाद्वीप से कर्क रेखा होकर गुजरती है, ठीक। उसके बाद आता है यूरोपीय। यूरोप एशिया से बहुत छोटा है, ये एशिया की तुलना में बहुत छोटा है। ये महाद्वीप एशिया के पश्चिम में स्थित है। आर्कटिक वृत्त इसमें, इससे कौन सा वृत्त होकर गुजरता है? आर्कटिक वृत्त होकर गुजरता है। यह तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है, ठीक, इसके तीनों तरफ जल है मतलब। इसके बाद आता है अफ्रीका महाद्वीप। अफ्रीका एशिया के बाद विश्व का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। तो दूसरे नंबर का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? अफ्रीका, ठीक। इसमें विषुवत वृत्त रेखा मध्य भाग से होकर गुजरती है। अफ्रीका का बहुत बड़ा भाग उत्तरी गोलार्ध में स्थित है, ठीक। और सहारा रेगिस्तान विश्व का सबसे बड़ा गर्म रेगिस्तान है। इसको भी आप पॉइंट को याद कर लीजिए। विश्व का सबसे गर्म रेगिस्तान कौन सा है? सहारा रेगिस्तान, जो कि अफ्रीका में है, ठीक। तो सहारा रेगिस्तान कहाँ पे? अफ्रीका में। इसके बाद उत्तरी अमेरिका, विश्व का तीसरे सबसे बड़ा महाद्वीप है उत्तरी अमेरिका। ये देखिए, महाद्वीप पूरी तरह से उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में स्थित है। ये महाद्वीप तीन महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक। ये उत्तरी अमेरिका है, इससे ये देखिए, इधर ही महासागर, इधर ही महासागर और इधर ही महासागर, तो तीनों साइड ये महासागर से घिरा हुआ है। उसके बाद दक्षिणी, इसका भी अधिक, ये देखिए, ये भी तीन, इस दो महासागर स्थित है। विश्व की सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला एंडीज इसको उत्तर से दक्षिण तक फैली हुई है। वैसे विश्व की सबसे लंबी श्रृंखला कौन सी है? एंडीज, जिसके उत्तर से लेकर दक्षिण तक फैली हुई है। और दक्षिणी अमेरिका में विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेज़न बहती है, ठीक। उसके बाद आता है ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। तो देखिए, ये विश्व का सबसे छोटा महाद्वीप है। सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया, जो कि पूरी तरह से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है, मतलब दक्षिणी साइड में स्थित है पृथ्वी के। यह चारों तरफ से महासागरों तथा समुद्र से घिरा हुआ है। इसे द्वीपीय महाद्वीप कहा जाता है। द्वीपीय का मतलब समुद्र के बीच में छोटे छोटे जो जमीन के हिस्से रहते हैं ना, उसे द्वीप बोला जाता है। तो जो ऑस्ट्रेलिया रहता है वो पूरे चारों तरफ से महासागर से घिरा हुआ है। उसके बाद अंटार्कटिका, ये भी एक बहुत बड़ा महाद्वीप है, ठीक, जो कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। दक्षिणी ध्रुव इस महाद्वीप के मध्य में स्थित है। और ये हमेशा क्या मोटी बर्फ की परत, जो अंटार्कटिका महाद्वीप है, ये हमेशा क्या बर्फ की मोटी मोटी परतों और से घिरा हुआ होता है। अब पढ़ लेते हैं जलमंडल के बारे में, ठीक। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है, आप सभी को पता है, ये हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी एकमात्र ग्रह है जहाँ पे पानी है, तो पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। पृथ्वी के लगभग इकहत्तर परसेंट, सेवेंटी वन परसेंट भाग पर जल तथा उनतीस पर भाग स्थल है, ठीक। मतलब जो पृथ्वी का इकहत्तर परसेंट है यहाँ पे जल ही जल पाया जाता है, और जो बाकी बचा हुआ उनतीस उस पर ज़मीन पाई जाती है, मतलब जीना संभव है, मतलब रहना संभव है यहाँ पे। तो इकहत्तर परसेंट पे जल पाया जाता है और जो बचा हुआ उनतीस परसेंट है वहाँ पे क्या पाई जाती है, ज़मीन पाई जाती है। जलमंडल में जल के सभी रूप उपस्थित हैं। जल के सभी रूप का मतलब ये तरल में भी हो सकता है, ये बर्फ के रूप में भी उपस्थित है, ठीक, इस प्रकार से। अब जल के क्या क्या रूप हो सकते हैं, ये तो नदियों में रहता है जल, झीलों में पाया जाता है, हिम नदियाँ हो गई, भूमिगत जल हो गया, जैसे नल ट्यूबवेल ये भूमिगत जल हो गए, जो भूमि के अंदर से निकाले जाते हैं उन्हें बोलते हैं भूमिगत जल। और वायुमंडल की जलवाष्प, जलवाष्प ये सभी सम्मिलित हैं। पृथ्वी पर पाए जाने वाले जल का 97% से अधिक भाग महासागरों में पाया जाता है। मतलब पृथ्वी पर जल पाया जाता है, इसका लगभग 97% जो जल रहता है वो समुद्र में पाया जाता है और ये बहुत खारा होता है। मतलब 97% जल समुद्र में पाया जाता है और बहुत खारा होता है, पीने लायक नहीं होता। जो बचा हुआ तीन परसेंट है इसी को हम पीते हैं, ठीक। तो पृथ्वी पर 97% जल है वो पीने लायक बिल्कुल नहीं, खारा होता है, और जो बचा हुआ तीन परसेंट है वो ही हमारे पीने लायक होता है, ठीक। वो ये तीन परसेंट कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है नदियों में, भूमिगत जल हिम नदियों में पाया जाता है, नदी तालाब इन सब में पाया जाता है। तो हमारा नाइन्टी सेवन परसेंट जल हमारा महासागरों में पाया जाता है, ठीक, और वो भी खारा होता है, वो पीने बिल्कुल नहीं होता है। और जो बचा हुआ हमारा तीन परसेंट है, तीन प्रतिशत, यही हमारा पीने योग्य होता है, जो कि भूमिगत जल नलकूप से निकालते हैं, नलों से, या तो क्या बोलते हैं झीलों में होता है, नदियों में पाया जाता है, इस प्रकार, ठीक। और हम पानी को कभी महसूस नहीं कर सकते, ठीक, पानी को हम कभी महसूस नहीं कर सकते, ये भी आप पढ़ लेते हैं महासागरों के बारे में। देखिए महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं, ये जल महासागर जलमंडल के अंदर ही आते हैं, क्योंकि महासागर में क्या पाया जाता है, जल पाया जाता है, तो सीधी सी बात है जलमंडल का ही मुख्य भाग होगा। ये आपस में एक दूसरे जुड़े होते हैं। जितने भी हमारे महासागर हैं ये के सभी आपस में एक दूसरे जुड़े हुए हैं, मतलब एक इधर से चला, जैसे मान लीजिए एक इधर पे है तो एक इधर तक फैला हुआ है, फिर एक यहाँ से फैला हुआ है, एक इधर फैला हुआ है, इस प्रकार से ये सभी क्या जुड़े हुए हैं आपस में, ठीक। देखिए महासागर जल हमेशा गतिशील रहता है, मतलब हमेशा गतिशील रहता है, उसकी जो लहरें रहती है वो हमेशा चलती रहती हैं, थमा नहीं रहता बिल्कुल। उसमें तरंगे, ज्वार भाटा, महासागरीय धारा, ठीक, महासागरीय जल की तीन मुख्य गति होती है। बड़े से छोटे आकार के आधार पर क्रमशः पांच महासागर हैं। कितने महासागर पाए जाते हैं? पांच महासागर पाए जाते हैं। तो सबसे बड़ा कितने महासागर है हमारे? पांच महासागर है, जिसमें पहला है हमारा प्रशांत महासागर, उसके बाद ले अटलांटिक महासागर, उसके बाद हिंद महासागर, चौथा है दक्षिणी महासागर, तो पांचवा है आर्कटिक महासागर। ठीक, सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर, उसके बाद अटलांटिक महासागर, तीसरे नंबर पे हिंद महासागर, चौथे पे है दक्षिणी महासागर और पांचवे पे है आर्कटिक महासागर। तो महासागर हमारे पांच प्रकार के रहते हैं। ठीक, यह इन्हीं के बारे में लिखा है। सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है, उसका अटलांटिक महासागर दूसरा, तीसरा हिंद महासागर, चौथा दक्षिणी महासागर, ठीक, चौथा दक्षिणी महासागर, पांचवा आर्कटिक महासागर। तो ये पांच प्रकार के महासागर होते हैं। अब पढ़ लेते हैं वायुमंडल, जो पृथ्वी और आकाश के बीच का रहता है, ये वायुमंडल होता है। जैसे हम हवा चलती है ना, बोलते हैं वायुमंडल में आज ज़्यादा ही हवा चल रही है, तो ये हमारा वायुमंडल हो जाता है। पृथ्वी, हमारी पृथ्वी के चारों ओर और गैस से की एक परत से घिरी हुई, जिसे वायुमंडल कहते हैं। ठीक, पृथ्वी आकाश के बीच में जो भी क्षेत्र रहता है ना, उसमें गैसें चलती रहती है। ऑक्सीजन जो हम सांस लेते हैं, हवा चल रही बोलते हैं, वो ऑक्सीजन रहती है। ठीक, तो इसे क्या बोलते हैं? वायुमंडल। पृथ्वी वायु की है पतली परत इस ग्रह का महत्वपूर्ण एवं अटूट भाग है। हमारे ग्रह का बहुत महत्वपूर्ण अटूट भाग है। यदि गैस नहीं रहेगी ऑक्सीजन, तो हम कैसे लेंगे? ये हमें वायु प्रदान करती है, जिससे हम सांस लेते हैं। सांस लेना बहुत ज़रूरी है। यदि हमें वायु प्रदान नहीं करेगी तो हम सांस नहीं लेंगे। ठीक, वायुमंडल हम लोगों को सूर्य की कुछ हानिकारक किरणों से बचाता है। तो सूर्य की डायरेक्ट किरणें हम पे नहीं पड़ती। आपने देखा होगा सूर्य की कभी कभी हमें बहुत तेज लगता है, तो ये वायुमंडल क्या रहता है, हमारे किरणों को रोक लेता है जो सूर्य से हानिकारक करने वाली। वायुमंडल 1600 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला है। ठीक, ये जमीन से 1600 किलोमीटर के ऊपर तक फैला हुआ है। अब वायुमंडल को मैंने कई भागों में बांटा है। ठीक, पहला है क्षोभ मंडल, उसके बाद समताप मंडल, मध्य मंडल, अयान मंडल और बाह्य मंडल। ठीक, ये देखिए इसमें, ठीक, ये वाले भाग को क्या कहते हैं, ये जमीन है, इसको ऊपरी वाले भाग को क्षोभ मंडल, फिर उससे ऊपरी वाले भाग को समताप मंडल, फिर उससे ऊपरी भाग को मध्य मंडल, और फिर उसके भाग को अयान मंडल, और लास्ट में क्या रहता है हमारा बाह्य मंडल। ठीक, इसको क्या कहते हैं, ये जमीन है, इसे जो ऊपरी भाग रहता है ना, ये वाला बीच वाला, ये इसको क्या बोला जाता है, पूरे को वायुमंडल। ठीक, वही वायुमंडल की भी क्या है, भाग है ये भी। ठीक, वायुमंडल में देखिए बहुत प्रकार की गैसें पाई जाती हैं। ठीक, ऑक्सीजन हो गई, नाइट्रोजन हो गई, कई प्रकार की पाई जाती हैं। तो वायुमंडल में सबसे ज़्यादा गैस किसकी मात्रा रहती है, नाइट्रोजन सेवेंटी एट परसेंट पाया जाता है, ऑक्सीजन इक्कीस प्रतिशत पाया जाता है, और जो कार्बन डाइऑक्साइड और ऑर्गन इनकी मात्रा क्या होती है, एक प्रतिशत। मतलब हमारे वायुमंडल में सबसे ज़्यादा पाई जाती है नाइट्रोजन सेवेंटी एट परसेंट, उसके बाद ऑक्सीजन ट्वेंटी वन परसेंट, उसके बाद जो हमारे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन और एक आध दो गैस और, ये भी मात्रा क्या रहती है, एक एक प्रतिशत।
तो ये सबसे ये वाली गैसें पाई जाती है। ये देखिए आप इस डायग्राम समझिए, जो हमारा ये वाला भाग रहता है इसे बोलते हैं वायुमंडल, जल वाला भाग रहता है इसे बोलते हैं जलमंडल, और जो हमारा पृथ्वी वाला भाग रहता है इसे बोलते हैं स्थलमंडल। ठीक, तो आप इस डायग्राम को अच्छे से देखिए और समझिए। यहाँ जल बह रहा है तो जलमंडल, जो हमारा आकाश वाला भाग है ये, यह वायुमंडल, और इस हमारी ज़मीन है इसको बोलते हैं स्थलमंडल। ठीक, इसके अलावा जीवमंडल भी है, इसको भी देख लेते हैं। जीवमंडल में क्या रहता है, जल हवा के बीच का एक सीमित भाग। ये भाग यहाँ जीवन मौजूद है। यहाँ जीवों को बहुत सी प्रजातियाँ हैं, जो सूक्ष्म जीवों, बैक्टीरिया से लेकर बड़े स्तनधारियों के आकार में पाई जाती है। ठीक, जीवमंडल यहाँ जीना संभव है। ठीक, तो हमारे से जीवमंडल बोल सकते हैं हम पृथ्वी को, जहाँ पे जीवन संभव है। ठीक, I hope आपको वीडियो पसंद आई हो। यदि आप किसी पर कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। ठीक, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें, और हमारे वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक, अभी नीचे क्वेश्चन दिए गए हैं, इन्हें आप अच्छे सॉल्व कर सकते हैं। ठीक, ये कौन सी पर्वत श्रृंखला एशिया यूरोप को अलग करती है, तो उत्तर दक्षिण कैसा जुड़ा हुआ है। ठीक, ये आप इस सब में ये सभी मिल जाएंगे, मैंने आपको पढ़ा चुका है, इनको आप देख के एक बार अच्छे से पढ़ के क्वेश्चन आप सॉल्व कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं मैं इसे सॉल्व कराऊं तो अगले वीडियो से मैं इसे सॉल्व कराने लगूंगा। ठीक, आप कमेंट बता सकते हैं हमें, यदि इसे आप सॉल्व करना चाहते हैं क्वेश्चन आंसर मैं सॉल्व करवाऊँ तो मैं आपको सॉल्व करवा सकता हूँ। ठीक, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि आपको इनका सॉल्यूशन भी चाहिए तो साथ साथ मैं इनका सॉल्यूशन भी बताते जाऊँगा। ठीक, तो आज हमारे ये चैप्टर ख़त्म हो गया। इसके बाद हम नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे हमारा। आज का चैप्टर पढ़ा है फाइव, कल पढ़ेंगे हम सिक्स चैप्टर। तो हमारी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.